हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। तो आज हम लेकर के आ चुके हैं कक्षा 10वीं के विद्यार्थियों के लिए विषय samajik vigyan ardhvaarshik Pariksha के लिए प्रश्न। जी हाँ स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में कक्षा 10वीं के विद्यार्थियों के लिए अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए प्रश्न मिलने वाले हैं। सभी प्रश्न आज आपको इस वीडियो में मिलेंगे। तो चलिए फिर आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले सभी स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेट कर लीजिए ताकि जब भी हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो बच्चों, परीक्षा में समय 3 घंटे का आपको मिलने वाला है और पूर्णांक 80 अंक का ये पेपर होने वाला है। और नीचे यहाँ पर जो निर्देश दिए गए हैं इनको ध्यान से पढ़ लीजिए। तो सबसे पहला प्रश्न स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, सही विकल्प चुन करके लिखिए। तो सही विकल्प चुन करके आपको यहाँ पे लिखना है। सबसे पहला प्रश्न देखिए यहाँ पर, भारत में सबसे कम साक्षरता दर कहाँ है? तो ये आपका सबसे पहला प्रश्न हो गया। और इसके बाद नेक्स्ट वीडियो एक अपलोड किया जाएगा जिसमें आपको सभी प्रश्नों के उत्तर मिल जाएंगे। आज के इस वीडियो में सिर्फ क्वेश्चन हम देखने वाले हैं और नेक्स्ट वीडियो में सभी आंसर आपको मिल जाएंगे। तो ये आपका पहला प्रश्न हो गया, भारत में सबसे कम साक्षरता दर कहाँ है। इसके बाद दूसरा प्रश्न है, औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम कहाँ प्रारंभ हुई? ये आपका दूसरा प्रश्न हो गया। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, तीसरा प्रश्न देखिए, मध्य प्रदेश किस खनिज के उत्पादन में भारत में सर्वप्रथम स्थान रखता है? ये आपका दूसरा प्रश्न हो गया, तो इसको भी बहुत अच्छे तरीके से तैयार कर लीजिए। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, चौथा प्रश्न देखिए, हिंद स्वराज नामक पुस्तक का लेखक कौन था? तो इस प्रश्न में आपको बताना है कि हिंद स्वराज जो पुस्तक थी इन इसका लेखक कौन था। इसके बाद पांचवा प्रश्न है, प्रोजेक्ट टाइगर परियोजना कब प्रारंभ हुई? तो इस प्रश्न में आपको बताना है कि प्रोजेक्ट टाइगर परियोजना कब प्रारंभ हुई। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, छठवां प्रश्न देखिए, राष्ट्रीय विकास का अर्थ है, तो राष्ट्रीय विकास का क्या अर्थ है वो आपको यहाँ पे बताना है। इसके बाद सातवां प्रश्न है, लोह अयस्क का प्रकार नहीं है, तो लोह अयस्क का प्रकार नहीं है ये आपको बताना है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे देखिए आठवां प्रश्न आ गया है, संयुक्त राष्ट्र द्वारा मानव विकास सूचकांक किस वर्ष प्रकाशित किया गया? तो इस प्रश्न को भी अच्छे से तैयार कर लीजिए। तो यहाँ पे सही विकल्प समाप्त हो चुके हैं, इनके आंसर आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएंगे। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, दूसरा प्रश्न यहाँ से शुरू हो चुका है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। फिल इन दी ब्लैंक्स आ चुके हैं, असहयोग खिलाफत आंदोलन खालिस्तान में शुरू हुआ। तो इस प्रश्न में आपको बताना है कि असहयोग खिलाफत आंदोलन कब शुरू हुआ, तो यहाँ पे आपको बताना है। इसके बाद दूसरा प्रश्न है, खालिस्तान क्षेत्र के श्रमिक वस्तुओं का उत्पादन नहीं करते हैं, ये आपका दूसरा प्रश्न हो गया। इसके बाद तीसरा प्रश्न है, भारत में खालिस्तान सरकार ज्यादा शक्तिशाली है। इसके बाद चौथा प्रश्न है, संपूर्ण उत्तरी मैदान खालिस्तान मृदा से बना है।
इसके बाद बच्चों आगे बढ़ते हैं, पांचवा प्रश्न देखिए, औसत आय को खालिस्तान आय भी कहते हैं, तो औसत आय को खालिस्तान आय भी कहते हैं। इसके बाद छठवां प्रश्न है, बेसंसाधन को निर्जीव वस्तुओं से बने हैं। देखिए बेसंसाधन को निर्जीव वस्तुओं से बने हैं, खालिस्तान संसाधन कहलाते हैं। तो कौन से संसाधन कहलाते हैं वो आपको यहाँ पे बताना है। इसके बाद सातवां प्रश्न है, कोयला उत्पादन में भारत का खालिस्तान स्थान है। तो कोयला उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है वो स्थान आपको यहाँ पे बताना है। इसके बाद बच्चों आगे बढ़ते हैं, तीसरा प्रश्न यहाँ से शुरू हो गया है, सही जोड़ी बनाइए, मैचिंग यहाँ पे आ चुकी है, सही जोड़ी का मिलान आपको करना है। तो सबसे पहले सीमेंट उद्योग, दूसरे नंबर पे है सूती कपड़ा मिल, तीसरे नंबर पे है हिंद स्वराज, चौथे नंबर पे है परिवहन एवं संचार और पांचवें नंबर पे है पेरियार। तो इन सभी के आंसर नेक्स्ट वीडियो में आपको मिल जाएंगे। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, चौथा प्रश्न देखिए, एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर दीजिए। तो बच्चों यहाँ पे चौथा प्रश्न आ गया है, एक शब्द या फिर एक वाक्य में उत्तर आपको यहाँ पे लिखना है। तो सबसे पहला प्रश्न है चौथे प्रश्न के अंदर, नेपोलियन ने इटली पर हमला कब किया? तो इस प्रश्न में आपको बताना है कि नेपोलियन ने इटली पर हमला कब किया। दूसरा प्रश्न, दूसरा देखिए, गोलमेज सम्मेलन कब शुरू हुआ? इसके बाद तीसरा प्रश्न, धर्म के आधार पर भेदभाव ना करने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं? तो इस प्रश्न का उत्तर देना। इसके बाद यहाँ पे देखिए चौथा प्रश्न, पांचवा और छठवां। चौथा प्रश्न है, पवन और ऊर्जा संसाधन की बहुतायत किस राज्य में है? इसके बाद पांचवा प्रश्न है, रेंगन या कपास वाली मिट्टी को क्या कहते हैं? इसके बाद छठवां प्रश्न है, डेल्टा विभागों में सामान्यतः कौन सी मृदा पाई जाती है? ये आपको इस प्रश्न में बताना है। इसके बाद छात्रों आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे एक सेकंड देखिए, यहाँ पे पांचवा प्रश्न आ गया है, एक्ट ऑफ यूनियन से क्या तात्पर्य है? तो इस प्रश्न में आपको बताना है एक्ट ऑफ यूनियन से क्या तात्पर्य है। अभी तक जो ऊपर अपन ने क्वेश्चन देखे थे, ये क्वेश्चन सभी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन थे, चार क्वेश्चन अपन ने ऊपर देख लिए। अब यहाँ से पांचवा प्रश्न शुरू हो गया है, तो इस प्रश्न में आपको बताना है कि एक्ट ऑफ यूनियन से क्या तात्पर्य है। और बच्चों आप सभी के रेगुलर कमेंट्स आ रहे थे, मैसेजेस आ रहे थे कि सर साथ में पीडीएफ प्रोवाइड कराते हुए चलिए, जैसे वीडियो अपलोड हो रहा है इसके साथ पीडीएफ भी अब आपको मिलने वाला है। पीडीएफ किस तरीके से बच्चों डाउनलोड करना है पूरी प्रोसेस में स्टेप बाय स्टेप आपको बता देता हूं, ताकि सभी बच्चे इस पूरे पीडीएफ को डाउनलोड कर सकें। पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आपको गूगल में आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद आपको माई स्टडी जानकारी लिखना है। जी हाँ स्टूडेंट्स, my study जानकारी आपको यहाँ पे लिख देना है इस तरीके से। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं माई स्टडी जानकारी इस तरीके से आपको लिखना और सर्च कर देना।
जैसे ही आप सर्च करोगे फर्स्ट लिंक आपके सामने आएगी, जो ऑफिशियल वेबसाइट की फर्स्ट लिंक है, इस पर क्लिक करके ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लेना। ऑफिशियल वेबसाइट का होम पेज आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे टेलीग्राम ग्रुप की लिंक सबसे ऊपर दिख रही है, तो टेलीग्राम ग्रुप को सभी बच्चे ज्वाइन कर लें। इसके बाद class tenth half yearly paper, इसके सामने जो क्लिक here का ऑप्शन है इस पर क्लिक करना, तो कक्षा 10वीं का मेन पेज आपके सामने इस तरीके से ओपन हो जाएगा। देखिए कक्षा 10वीं ardhvaarshik paper class tenth half yearly paper, नीचे जाना, स्क्रॉल करते हुए आप नीचे जाएंगे, एक टेबल आपको बनी हुई मिलेगी इस तरीके से। इसमें देखिए Hindi, English, maths, science, social science और यहाँ पे संस्कृत। social science यानी सामाजिक विज्ञान का अपन को डाउनलोड करना, तो क्लिक here वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो सामाजिक विज्ञान का ऑफिशियल पेज आपके सामने ओपन हो गया। अब नीचे जाना, यहाँ पे देखिए इसके ऊपर आपको लिंक मिल जाएगी, जो टेबल बनी हुई आपको नीचे दिख रही थी सामाजिक विज्ञान, देखिए यहाँ पे लिंक आपको मिल रही है, जो डाउनलोड बटन येलो कलर से दिख रहा है, class tenth samajik vigyan half yearly paper PDF, इस पर आपको क्लिक करना। आप जैसे क्लिक करेंगे ये पूरा पीडीएफ आपके सामने डाउनलोड हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं बच्चों, यहाँ पर छठवां प्रश्न देखिए, सविनय अवज्ञा आंदोलन में देश के विभिन्न वर्गों और समूहों ने क्यों भाग लिया? ये आपका छठवां प्रश्न हो गया। इसके बाद सातवां प्रश्न है, अमीरी, अम, देखिए यहाँ पे अमेरिका की खोज के फलस्वरूप संसार में क्या परिवर्तन हुए, तो ये आपका सातवां प्रश्न हो गया। इसके बाद आठवां प्रश्न देखिए, नवीकरणीय तथा अनवीकरणीय संसाधनों में क्या अंतर है? तो बच्चों इस प्रश्न में आपको अंतर बताना है, डिफरेंस नोट डाउन करना है कि न, देखिए नवीकरणीय तथा अनवीकरणीय संसाधनों में क्या अंतर है। तो जब भी अंतर लिखने के लिए आता है तो इस तरीके से कॉलम बना के आपको अंतर लिख देना है। इसके बाद नौवां प्रश्न देखिए, वनों एवं देखिए वन्य जीवों का संरक्षण करना क्यों जरूरी क्यों है, ये आपको बताना है। इसके बाद दसवां प्रश्न आ गया, मृदा के देखिए लवणीकरण का क्या कारण है, इसके प्रभावों की चर्चा कीजिए। इसके बाद ग्यारहवां प्रश्न है, हरित क्रांति की असफलता का क्या कारण था, ये आपको कारण यहाँ पे बताना है, रीजन बताना है। इसके बाद बारहवां प्रश्न है, यहाँ पे सत्ता की साझेदारी से आप क्या अभिप्राय है, देखिए सत्ता की साझेदारी से आपका क्या अभिप्राय है वो आपको यहाँ पर बताना है। इसके बाद तेरहवां प्रश्न आ गया, संघीय तथा देखिए संघीय व्यवस्था की महत्वपूर्ण विशेषताएं क्या हैं। व्यवस्था, विशेषता बोल दिया था मैंने, व्यवस्था संघीय, यहाँ पे आपको बताना है कि संघीय व्यवस्था की महत्वपूर्ण विशेषताएं क्या हैं वो आपको यहाँ पे बतानी है। इसके बाद चौदहवां प्रश्न है, तृतीयक क्षेत्रक अन्य क्षेत्रकों से कैसे भिन्न है, सोधारण व्याख्या कीजिए। तो यहाँ पे व्याख्या आपको करनी है, तो इसको भी अच्छे से तैयार कर लीजिए। इसके बाद देखिए इसी तरीके से पूरा पीडीएफ है, तेरहवां प्रश्न, चौदहवां, इसके बाद इसी तरीके से पूरा पीडीएफ है। यदि आप इस पूरे पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो जो प्रोसेस मैंने आपको बताई है, माई स्टडी जानकारी वेबसाइट पर जाकर के आप इजीली पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। वेबसाइट पर पीडीएफ अवेलेबल है ऑल सब्जेक्ट के, जाइए सभी बच्चे और डाउनलोड कर लीजिए।